अब गैस सब्सिडी देते तो कानून तो एक होता है, गरीब से गरीब को भी सब्सिडी जाती है, अमीर से अमीर को घर को भी जाती है, अरबों खरबों रुपया कमाने वाले को भी सब्सिडी वाला गैस सिलेंडर मिलता है। अब मैंने आकर के रिक्वेस्ट की लोगों से, मैंने कहा भाई अगर आपको ईश्वर ने कुछ दिया है तो आप ये सब्सिडी क्यों लेते हैं? हजार, बारह सौ, पंद्रह सौ रुपये में क्या रखा है आपके लिए? तो ये एक दिन का जेब खर्चा भी इससे भी ज्यादा होता है। आप हैरान होंगे, देश के सामान्य मानवी के दिल में देश को आगे बढ़ाने की अदम्य इच्छा है। ये मैं जब कहता हूं तो उसका उदाहरण क्या है? उदाहरण ये है, सवा करोड़ देशवासी, यानी कि सवा करोड़ परिवार, भारत में कुल 25 करोड़ परिवार है, सवा सौ करोड़ परिवारों ने सामने से कह दिया, मोदी जी आपने कहा है आज से सब्सिडी नहीं लेंगे। ये उस बात का सबूत है कि सामान्य मानवी देश को आगे ले जाने में अपने आप को भागीदार बनाना चाहता है, नेतृत्व करना चाहता है, कुछ कर गुजरना चाहता है। और बाद में हमने क्या किया, ये सब्सिडी सरकार के खजाने में डाल करके सरकारी खजाने की चिंता नहीं की। हमने कहा ठीक है, इसको हम उन गरीब परिवारों को देंगे जो गरीब लकड़ी का चूल्हा जलाते हैं, मेहनत मजदूरी करते हैं, लेकिन बच्चों का पेट भरने के लिए सुबह 3-4 बजे उठ करके लकड़ी लाते हैं, लकड़ी का चूल्हा जलाते हैं, खाना पकाते हैं, फिर छोड़ करके जाते हैं, बच्चे बाद में खाते हैं। और वैज्ञानिक कहते हैं कि लकड़ी का चूल्हा जलाने से जो धुआं होता है, एक मां जब पूरा दिन भर किचन में जब भी खाना पकाती है, लकड़ी का चूल्हा जलाती है, 400 सिगारेट का धुआं उस मां के शरीर में जाता है। छोटे छोटे बच्चे घर में खेलते हैं, ये धुआं उनके शरीर में भी जाता है।
अब आप कल्पना कर सकते हैं कि जिस मां के शरीर में एक दिन में 400 सिगारेट का धुआं जाता है, उस मां के शरीर का हाल क्या होगा, उन बच्चों के शरीर का क्या हाल होगा। अगर मैं स्वस्थ भारत का सपना देखता हूं तो स्वस्थ मां, स्वस्थ बालक होना बहुत जरूरी है। और इसलिए हमने बीड़ा उठाया और लोगों से कहा कि जो सवा सौ करोड़, सवा करोड़ लोगों ने ये गैस सब्सिडी छोड़ी है, वो उन गरीब परिवारों को सिलेंडर हम दे देंगे और ये सब्सिडी गरीब के यहां ट्रांसफर कर देंगे। इतना ही नहीं, जिसने सब्सिडी छोड़ी थी उसको चिट्ठी भेजी कि आपने जो गैस सब्सिडी छोड़ी थी गुजरात के फलाने गांव में आपने छोड़ी थी, लेकिन अब आसाम के फलाने जिले के फलाने गांव के फलाने गरीब को ये सब्सिडी ट्रांसफर कर दी गई। मेहनत पड़ती है, लेकिन ये ट्रांसपेरेंसी एक नया विश्वास पैदा करती है। आप जब हिंदुस्तान में थे तब आपने देखा होगा कि गैस का सिलेंडर पाने के लिए पता नहीं कितने कितने पापड़ बेलने पड़ते थे, नेताओं के घर चक्कर लगाने पड़ते थे कि गैस का कनेक्शन दे दीजिए। हमने बीड़ा उठाया है, आने वाले तीन वर्ष में पांच करोड़ गरीब परिवारों को गैस कनेक्शन देना, उसको लकड़ी के चूल्हे से मुक्त करना। और मुझे खुशी है कि अभी तो इस योजना को 11-12 महीने भी नहीं हुए हैं, अब तक करीब एक करोड़ से ज्यादा परिवारों में गैस सिलेंडर हमने पहुंचा दिए।